Hello everyone, welcome back on my YouTube channel. So guys, आज हम लोग बात करेंगे कि writing task 2 में प्लानिंग ज़रूरी होती है। अगर ज़रूरी होती है तो क्यों इम्पॉर्टेंट है, कितने टाइम की प्लानिंग करनी चाहिए, प्लानिंग में कौन-कौन सी चीज़ों को अपने माइंड में है वो हमें रखना चाहिए। सो, इन सभी क्वेश्चंस के आंसर आपको इस वीडियो के अंदर है वो मिल जाएंगे। वीडियो को एंड तक देखना। सो स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, जो प्लानिंग होती है writing task 2 में वो बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, ठीक है, बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, जल्दी जल्दी में प्लानिंग करते हैं, 3 मिनट की, 2 मिनट्स की प्लानिंग करते हैं। लेकिन गाइस मैं आपको प्रेफर करूँगी, अगर आप अच्छा स्कोर लेना चाहते हैं writing task 2 में तो आपने 5 मिनट की प्लानिंग करनी है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं कि 3-4 मिनट की प्लानिंग करेंगे, उनको ये लगता है कि हमारा writing task 2 छूट जाएगा अगर हम 5 मिनट की करेंगे तो। ऐसा गाइस नहीं होगा। अगर आप 5 मिनट प्लानिंग के ऊपर लगा देते हो तो आपका स्कोर डेफिनेटली है वो writing task 2 में है वो आएगा ही आएगा। एक चीज़ को अपने माइंड में क्लियर कर लो, जितनी अच्छी प्लानिंग होगी उतना आपका स्कोर इंक्रीज़ होगा। सो प्लानिंग बहुत ज़्यादा क्रूशियल है। अगर आप एक अच्छा स्कोर राइटिंग में गेट करना चाहते हो तो अच्छे से अपने टास्क 2 को प्लान करो। अब देखो, प्लानिंग में सबसे पहला काम आपने क्या करना है, रीड क्वेश्चन। क्वेश्चन को रीड करना है एटलीस्ट 3 से 4 बार। अपना जो क्वेश्चन आपको मिलेगा उसको आपने 4 बार एटलीस्ट पढ़ना होता है। घर पर भी, इंस्टीट्यूट में भी जब आप writing task 2 लिखते हो एटलीस्ट 3-4 बार अपने क्वेश्चन को पढ़ना है। Identify the issue and the question. Question क्या बोलने की कोशिश कर रहा है उसको समझो, क्या डिमांड है क्वेश्चन की। बच्चे क्या करते हैं, ऊपर ऊपर से पढ़ते हैं एडवर्टाइजमेंट, उसके फ़ायदे उसके नुकसान लिख देते हैं। ये सबसे बड़ी गलती होती है कि आपके बैंड्स को राइटिंग में क्यों नहीं आते। तो क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ के उसको समझो कि बोल क्या रहा है क्वेश्चन, हमारे से पूछ क्या रहा है, ठीक है, डिमांड समझो क्वेश्चन की। ब्रेनस्टॉर्मिंग मेन पॉइंट्स, जब आपको समझ में आ गया कि ये क्वेश्चन बोल रहा है, उसके बाद आइडियाज़ सोचो। जैसे सपोज करो हमारे पास अग्री और डिसअग्री किया है, तो आपने ऐसे बॉक्स बनाना है, एक साइड अग्री लिखना है, दूसरी साइड डिसअग्री लिखना है। फिर आपने अपने माइंड में सोचना है कि अग्री की साइड कौन से आइडिया आ सकते हैं, डिसअग्री की साइड कौन से आइडिया आ सकते हैं, ठीक है। छोटे छोटे आइडियाज़ आपने लिख लेने हैं। सपोज करो जैसे कि आप लिख लेना यहाँ पे हेल्थ, ठीक है, और दूसरा आप लिख सकते हो स्टडी। ऐसे मैंने रैंडमली पिक कर लिया, ठीक है, इतना सही लिखना, ज़्यादा लंबा नहीं लिखना होता, ठीक है। उसके बाद चूज़ द बेस्ट पॉइंट, जो अच्छे आइडियाज़ हैं उसको आपने पिक करना है, ठीक है। जो आइडिया आपको लगता है अच्छा है, जिसको आप अच्छे से एक्सप्लेन कर पाओगे, उस आइडिया को पिक करना है।
ठीक है, जिसकी एक्सप्लेनेशन आपको आती है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है एक्सप्लेनेशन का। Write one idea for one BP. एक बीपी में हमेशा एक आइडिया लिखो, आपका स्कोर बहुत हद तक इम्प्रूव होगा। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, एक बीपी में तीन चार आइडिया डाल देते हैं, जिससे क्या है एक भी पॉइंट अच्छे से एक्सप्लेन नहीं हो पाता उनका, एक भी आइडिया अच्छे से इलेबोरेट नहीं हो पाता और उनके बैंड स्कोर है वो नहीं आते हैं। सो एक बीपी में हमेशा एक आइडिया लिखो, स्कोर डेफिनेटली आपको मिलेगा। और आपने सोचना भी है कि जो मैंने आइडिया लिखा है उसको एक्सप्लेन कैसे करना है, कौन से सेंटेंस के साथ मैं शुरू करूँ इसको एक्सप्लेन करना, ठीक है, क्योंकि कॉम्प्लेक्स भी तो ज़रूरी होते हैं ना, वेरिएशंस भी तो ज़रूरी होती हैं। आप मुझे बता देना अगर आपको वेरिएशंस के ऊपर वीडियो चाहिए तो मैं डेफिनेटली बना के दूँगी आपको, ओके। फिर उसके बाद ऑर्गेनाइज करना अपने पैराग्राफ, पैराग्राफ सोचना है कि कनेक्टर से ही शुरू करेंगे हम, ठीक है, इससे हम आइडिया देंगे, फिर ऐसे हम एक्सप्लेन करेंगे, ऐसे हम इसकी एग्जांपल देंगे और ऐसे इसका रिज़ल्ट करेंगे। प्रॉपरली ऑर्गेनाइज करना है। बहुत सारे बच्चे क्या है शफल कर देते हैं, वो क्या करते हैं सबसे पहले आइडिया देते हैं, फिर उसके बाद वो एग्जाम्पल दे देते हैं, फिर उसके बाद एक्सप्लेन करते हैं। ये बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं करना है। आपने क्या करना है, आइडिया देना है, ठीक है, उसको एक्सप्लेन करना है, देन उसकी आपने एग्जाम्पल देनी है और लास्ट में रिज़ल्ट निकालना है। ये इसका प्रॉपर स्ट्रक्चर है एक बीपी का कि बीपी में एग्जामिनर क्या-क्या चीज़ें आपकी नोट करता है। सो अगर आप इस तरीके से प्लानिंग करोगे तो आपका स्कोर डेफिनेटली है वो आएगा। एटलीस्ट पाँच मिनट आपने लगाने ही लगाने हैं, चाहे घर पे कर रहे हो या फाइनल में कर रहे हो, इसकी हैबिट डाल लो, स्कोर डेफिनेटली आपका आएगा। Thank you for watching.